नमस्कार, कैसे हैं आप? laluprasadyadav सजायाफ्ता अपराधी हैं, पांच पांच मामले में अपराधी, और अदालत से जमानत पर घूम रहे हैं। विदेश से इलाज करा करके आए, बीमार तब वो हुए जब अदालत ने चार्जशीट करके उन्हें वारंट जारी किया। पूरे परिवार के साथ कोर्ट में पेश हुए तो व्हील चेयर पर आए थे। दरअसल लालू यादव सजायाफ्ता अपराधी हैं, चारा घोटाले के पांच मामले में अब चार्जशीटेड हैं, नौकरी के बदले जमीन घोटाला में। मतलब जब वो रेल मंत्री थे 2004 से 2009 तक, तो रेलवे में नौकरी के लिए गरीब मध्यम वर्गीय परिवार के लोगों से जमीन छीन ली, जिसमें ज्यादातर उन्हीं की जाति के लोग थे। इस मामले में शिकायत आई laluprasadyadav के साथ साथ उनकी, उनका पूरा कुनबा, उनकी बीबी, उनकी बेटी और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव चार्जशीटेड हो गए। डिप्टी सीएम चार्जशीटेड है, लेकिन बड़ी-बड़ी बातें कर रहा है। अब उसी डिप्टी सीएम ने, तेजस्वी यादव ने अपने इंस्टाग्राम से एक वीडियो वायरल कर दिया है, जिसमें लालू यादव बैडमिंटन खेलते नजर आ रहे हैं। एक सजायाफ्ता अपराधी का ये इस तरह की तस्वीर दरअसल लोगों को चिढ़ा रहा है। क्या इस देश का कानून सिर्फ आम आदमी के लिए है, सफेद पोशों के लिए नहीं? तीस्ता सीतलवाड़ को टेलीफोन पे जमानत दे, देने वाली सुप्रीम कोर्ट लालू यादव को छुट्टा घुमा रही है। अब उनकी जमानत कैंसिल करने की याचिका भी है। लेकिन जब narendra modi ने यह कह दिया कि ये 20 लाख करोड़ की गारंटी वाले सबके सब एकजुट हो रहे हैं, तो माना गया कि मोदी का यह गुस्सा इस बात को लेकर के है कि जिसमें लालू यादव ने पटना की एक मीटिंग में कह दिया था कि अब मैं फिट हो, हो गया हूं, मोदी को फिट कर दूंगा।
अब पूरी तरह से फिट हो गए हैं। अब बढ़िया से फिट कर देना है narendra modi को, भाजपा को।
इस बयान के बाद प्रधानमंत्री ने यह कहा कि सब के सब जेल जाएंगे, कोई बचेगा नहीं, और ये गारंटी उन्होंने दी। तो क्या pm को दी गई उसी गारंटी के बाद ये तस्वीर चिढ़ाने के लिए, ये तस्वीर देश के लोगों को चिढ़ाने के लिए है? तेजस्वी लिखते हैं कि डरना नहीं सीखा, झुकना नहीं सीखा, लड़ा है लड़ेंगे, जेल से नहीं डरेंगे। तो क्या जेल का डर सचमुच सताने लगा है?
ताकि ये कहा जा सके कि ये तस्वीर आई लालू यादव की, इसीलिए उन्हें भेजा जा रहा है। दरअसल जातिवादी नेता laluprasadyadav को लगता है कि इन तस्वीरों से उनका भला होगा, लेकिन पांच-पांच मामले में सजायाफ्ता अपराधी का बैडमिंटन खेलता यह तस्वीर, तीस्ता सीतलवाड़ का जमानत पर छुट्टी के दिन रिहा हो जाना, उसका उसे बेल मिल जाना जो वारंट था high court का उसके बाद भी, ये चीजें दिखाती है कि तीस्ता सीतलवाड़ जब चाहती है आसानी से बेल ले लेती है। लेकिन लालू यादव जो पहली बार 2013 में सजायाफ्ता अपराधी हुए, 23 साल हो गए, उसको उस चैलेंज का मामला high court में अब तक नहीं गया कि लालू को पता है कि high court से यदि सजा होगी तो फिर से गिरफ्तारी होगी। तो क्या इस देश की कानून व्यवस्था, इस देश का सुप्रीम कोर्ट सफेद पोशों को ऐसी राहत दे, दे रहा है कि वो जब तक चाहे केस को टालता रहे? लालू एक दो नहीं पांच पांच मामले के सजायाफ्ता अपराधी हैं और बैडमिंटन खेलते हुए मौज ले रहे हैं। ऐसे कानून से इस देश की आम जनता को कैसे भय हो, या फिर ऐसे कानून के प्रति कैसे सम्मान हो जिसमें सजायाफ्ता अपराधी इस तरह लोगों को चिढ़ाए, चाहे वो तिस्ता हो चाहे वो लालू हो। ये तस्वीरें किसी मोदी के ऊपर नहीं, इस देश की सुप्रीम अदालत के ऊपर तमाचा है कि सफेद पोश और ताकतवर लोग कानून को कैसे ठेंगा दिखाते हैं। क्या तेजस्वी अपने पिता को की इन तस्वीरों से देश को चिढ़ा रहे हैं या पिता को जेल जाने से पहले कोई विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं? ये तस्वीर कुछ भी हो, लेकिन ये तस्वीर देश की आम जनता को चिढ़ा रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।